हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बैटल रोयल ये 2000 की एक्शन थ्रिलर ड्रामा मूवी एक्स्पार्ण करने वाला हूँ 42 नाइन्थ ग्रेड के स्टूडेंज को एक डेजर्टेट आइलेंड पर ले जाया जाता है वहाँ पर अगर उन्हें जिना है तो एक दूसरे को मार डालना है यही आज की मूवी के हमारी स्टूरी है इस मूवी से बहुत सारे गेम्स और मूवी भी इंस्पार्ण है यह एक जापनिस मूवी है जिसके आइमडेवी रेटिंग 7.6 और रोटान टोमेटोस पर इसे 88 परसेंट है तो चले इस मूवी को इसमेंट करना स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें कुछ इन्फोर्मेशन दी जाती है सधी स्टार्ट हुए और 15% unemployment की वज़े से 10 लाग लोग के जॉब चले गए 8 लाग बच्चों ने स्कूल छोड़ दी उसके वज़े से बहुत ज इस इन में हम देखते है कि जो लेट की बैटल रोयल में जीती थी उसे बहुत बड़ी मीडिया कवरेज मिल रही है एक खून से रत्पद है और इसे चेहरे पर एक विशेज स्माइल है हमारी फिर मूवी की स्टोरी हमारा मेन क्यार जिसका नामे नाना हरा यह बदाना स्टा इसके बाद नेकसिन में हम एक टीचर देखते है जिनका नाम है कवाड़ा एक लासरूम से जब बाहर निकल थे तो एक लड़गा इनके पैर पर चाकु मार देता है चाकु मारने वाले लड़के का नाम नोबू था, नोबू के हाथ से चाकु गिर गया था अगर एक चाकु कवड़ा को मिल जाता तो नोबू ट्रवल में आता तो उसकी फ्रेंड जिसका नाम था नोरिको उसने चाकू उठा लिया और छुपा दिया उसके बाद वो टीचर स्कूल छोड़ कर चले गए स्कूल के सब बच्चों के लाइफ नॉर्मल से चल रहे थी एक दिन वो ट्रीप पर जा रहे थे इस ट्रीप पर हम देख सकते हैं कि नोरिको नानाहरा के पास आ दिये उसने नानाहरा के लिए कुछ कूकिस बेक की थी वो उससे दे दे दिये एक्च्वल में नोरिको को नानाह क्लास्रूम में रखा जाता है यह सब होश में आते हैं तो directly इसी अलग बच्च है थोड़ी दर में हिलिकॉप्टर आता है और वहाँ से कवाड़ा उतर थे हैं कवाड़ा वही टीचर है जिसको नोबु ने पेर पर चाकु मारा था कवाड़ा क्लासरूम में आकर कहते हैं कि मैं फिर से अब तुम्हारी क्लासरूम का इंचाज बन चुका हूँ दो नए बच्चे यहाँ पर है तो कवाड़ा कहते हैं कि यह दोनो ट्रांसपर स्टूरेंट्स है इनसे तुम सही से पेशाना यहाँ पर जब वो नोबु को देखते हैं तो उसके पास जाकर उसे गयते कि तुमने मुझे बहुत ही हर्ट कर दिया था तुम्हें उसके बाद स्कूल छोड़ दिनी चाहिए थे कवाड़ा फिर बोर्ड पर बियार एक्ट लिखते हैं यहाँ चल कह रहा है यह स्टूरेंट्स को समझ में नहीं आता कवाड़ा कहते हैं कि तुम लोग एडल्स का रिस्पेक नहीं करते हैं इसलिए तुम्हारे लिए ही स्पेशली यह रूल बनवाया गया है सुदूरन जब उपने टीचर के बारे में पुछते हैं तो कवाड़ा डारिकली उनके टीचर की लास ही यहाँ पर राता है सब बच्चे बहुत ही डर जाते हैं लास रूम में फिर स्क्रीन लाया जाता है जहाँ पर एंकर लेड़ी इस गेम के सब रूल्स बताने वाली है वीडियोज जरा से स्टार्ट होती है और एक लड़ की बाते कर रहे होती है कवाड़ा चाकू लेकर डेर्कली उसके सर में डाल देता है वो बोलता है कि मैंने सब लोग को शान बैटने के लिए कहा था सब लोग और बीडर जाते हैं सब भागने की कोशिश करते हैं पर उनके आसपास soldiers हैं तो कहीं भी भाग नहीं सकते हैं इसके बाद video फिर से play होती है और हमें game के बार में पता चलता है यह सब लोग एक deserted island पर है जिसका radius 10 km का है इनको एक दूसरे को मार डालना है इनके पूरे class में एक ही बच्चा जिन्दा रहेगा अगर इन बच्चों ने team बना ली और decide किया कि वो एक दूसरे को नहीं मारेंगे तब government officials इन सब लोग को मार देंगे इन सब के गले में एक device है जो government activate करकर उसे blast कर सकती है इस तरह से PUBG में zone होता है उसे तरह से इस game में भी danger zone रहने वाले है अगर कोई danger zone में रहा तब ही भी उसके neck का device explode हो जाएगा नोबू को यह सब सही नहीं लगता और वो out of control हो जाता है कवाड़ा गुस्य में उसका neck का device activate कर देते है वो उसे निकालने की बहुत कोशिश करता है पर इस device explode होकर वो मर जाता है नाना हरा उसका best friend है और उसे help करने की कोशिश करना चाता था पर वो कुछ भी करने पाया सब लोग अब बहुत ही डरे हुए है फिर इसे video play होती है इन सब students के पास सिर्फ तीन दिन है इस game को complete करने के लिए अगर वो नहीं कर पाया तो फिर भी सब लोग को मार दिया जाएगा इन्हें एक bag दी जाएगी जिसमें उनके लिए life supply और एक weapon रहेगा weapon भी अलग-अलग होंगे क्योंकि life में हर एक को अलग-अलग opportunities मिलती है ये world fair नहीं है कवाड़ा कहता है कि life एक survival का game है अब तुमें जानना है क्या तुम survive कर सकते हो सब लोग अपने अपने backs लेकर एक एक करके वहाँ से भागते है नानहरा जब classroom से जाता है तो बाहर नोरिको के लिए वो वेट करने वाला है बाहर आकर एक लड़की को देखता है तब उसके neck में एक arrow है अल्रेडी ये game स्टार्ट हो चुका है arrow वाला लड़का नानहरा को भी मारने वाला था तब ही नोरिको आती है और ये दोनों वहाँ से भाग जाते है इस arrow वाले का friend भी बाहर आया वो अपने friend को नहीं मारना चाता था पर खुद के protection के लिए उसने उसको मार ढाला खुद के survival के लिए एक second में दोस्त दुश्मन बन चुके है नानाहरा और नोरिको भागते भागते समुननर के पास एक cave में छुप जाते है नोरिको के पास binaculars है और नानाहरे के पास एक shield इन weapon से वो किसी को भी हट नहीं कर सकते नानाहरा नोरिको से कहता है कि हमारे friends के साथ हम रह सकते है उस तरीके से हम safe रहेंगे नानाहरा को अपने friend नोबू के लिए बहुत बुरा लगता है नानाहरा और नोबू ये दोनो रूममेट्स थे एक flashback में हम देखते है कि नोबू नानाहरा से बुच्छता है क्लास रूम में या तुमें कोई लड़ की पसन है नानाहरा बुचता है क्या तुमें कोई पसन है नोबू कहता है कि मुझे कोरी को बहुत पसन है उसने मुझे आ जाकर ट्रीप पर चलने के लिए भी बोला नोरी को नानाहरा से कहती है कि मुझे लगता है कि ये सब मेरी गलती है मैंने ही उसे Strip पर invite किया था नानहरा कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो खुद आना चाहता था वो खुद अपने आपको दोशी मानता है वो कहता है मुझे उसे protect करना चाहिए था वो Noryko को promise करता है कुछ भी हो जाए लास्टा मैं तुमें protect करूँगा इसके बाद नेकसिन में हम transfer student जिसका राह में किरियामा इसको देखते है कुछ बच्चों ने कुछ बच्चों ने टीम बना ली है और मिलकर सब लोग को मार रहे है इन्होंने किरियामा को भी पकड़ लिया है इनके पास machine gun, hand grenades इस तरह के खतरना खतिया है यह किरियामा को मारने वाले थे तभी इसने उनसे machine gun chain ली और सब पूरे group को मार डाला यह हमारा बहुत ही dangerous character है इसके next scene में एक couple हम देख सकते है किसी को मारना इन्हें पसंद नहीं है तो गेम वो खेलना नहीं चाहते है इन्हें लगता है कि इनके पास कोई भी option नहीं है तो इस suicide करना चूज करते है एक clip से वो jump करते है इसके बाद हमारा और एक main character मिट्सुको को हम देखते है मिट्सुको को एक cottage में एक लड़की मिलती है इस लड़की को लगता है कि मिट्सुको उसकी friend है ये दोनों मिलकर एक दुसरे को support कर सकते है इस लड़की का weapon taser है ये taser वो जब मिट्सुको को दिखा दिया तो इसी taser से मिट्सुको उसे shock देना चाहती है ये लड़की जब भागने लग जाती है तो मिट्सुको एक सिकल से उसका गला चीर देती है इसके बाद सुबह आती है कौन-कौन मर चुका है इसकी announcement कवाड़ा करता है इस island के danger zone भी सबको अब पता चलते है नोरिको और नानाहरा ये danger zone में आ सकते थे तो ये दोनों आगे चलने लगते है आगे चलते-चलते नानाहरा को उसका एक friend दिखता है उसका weapon axe है नानाहरा इस लड़के को जानता है और इसे नहीं मारना चाता है पर इलड़का सुनता नहीं ये डारी लिए नानाहरा पर attack कर देता है ये ज़रा hill जैसी जगा पर ही थे जब ये वहाँ से roll होकर नीचे गिरते है तब जो नानाहरा को मारने वाला था ये खुद इंजोर हो जाता है ये खतम नहीं हुआ तब ही नानाहरा को और एक टॉपर लड़का मारना चाता है ये कहता है कि टॉप कॉलेज में सिर्फ मैं ही जाने वाला हूँ इस टॉपर के बास gun है और वोने मारने वाला था तब ही ने जान बचा लेता है जान हमारा और एक में क्याएक्टर है जान भी एक transfer student है जिसने गेम जॉइन किया है जान नूरिको और नानाहरा को नहीं मारने वाला अचानक से नानाहरा को दो लेडिकियों की आवाज आती है ये लेड़किया माउंटन पर खड़ी होकर कह रही होती है कि इन्हें fight नहीं करनी है ये मिलकर team बना सकते है ये दोनो नानाहरा की friends है नानाहरा इसे पहचान लेता है तो उसे आवाज देता है जान उसे रोक लेता है कहता है कि ये दोनो अब पहुत ही danger में है अगर तुम उनके पास जाओगे तुम भी मर जाओगे नानारा जॉन पर चीर जाता है वो कहता है कि तुम मेरी help क्यों कर रहे हो जॉन कहता है कि इस तरह से तुम कुछ decision लोगे तो जल्दी मर जाओगे अगर तुम ये game नहीं खेलना चाते है तुमारे पास एक ही best option है जाओ और suicide कर डालो इनकी conversation चल रही थी तभी उन दोनों लड़कियों को किरियामा जाक कर मार डालता है जॉन कहता है ये जल्दी से यहां से हम भाग चलते हैं वरना वो हमारे पास भी आ जाएगा इसके बाद हम देखते हैं कि मिट्सुको के पास एक लड़की आती है उस लड़की का एक boyfriend था जिसको मिट्सुको ने पटा लिया था मिट्सुको ने जिस लड़की को कल रात मारा था वो इस लड़की की friend ही थी इस लड़की के पास गान है, फिर भी मिट्सु को उसे लड़ती है और उसी गान से उसे मार डालती है इसके बाद नेकसिन में हम देखते हैं कि नोरिको को ज़रा चोट आ गई थी चोट की वज़े से उसकी तबियत खराब हो रही है इस गर में कुछ मेडिसिन्स वगरा थी जो नोरिको को देता है वो अब ज़रा रेस्ट करती है नेकसिन में हम कुछ लड़के देखते है उन्होंने इस आइलान पर एक कॉम्पिटर ढून लिया है इसमें से एक हैकर है इनकी गले की डिवाइस को डियक्टिवेट करकर इनकी खिलाफ वो रिवालिशन करना जाता है हैकर के एंसिस्टर्स ने भी रिवालिशन में पार्ट लिया था ये एक्ट वो गलत समझता है तो इसके खिलाफ कुछ करना जाता है उसे पदा चल चुका है उसके नेक के डिवाइस में एक माइक्रोफोन है जिससे सब बाते कवाड़ा और उसकी टीम सुन सकते हैं वो स्क्रीन पर कुछ चीज़े टाइप करता है और ये सब चीज़े अपने फ्रेंज को लाने के लिए कहता है इन सब चीज़ों से वो बॉम बनाने वाला है इसके बाद एक लड़की कौम देखते है जिसका नाम है चिकसुआ चीज़ों को फिटनेस अचा लगता है तो इस आइलन पर भी वो रन करती है उसके पास फिर एक लड़का आता है वो कहता है कि वो तुमसे बहुत ही प्यार करता हो ये लड़का कहता है कि शायद इस आइलन पर हम मर जाएंगे उसके पहले उसे चीज़ों के साथ लगती है यह दोनों फाइट कर रहे थे तब ही वहां मिंच्चु को आगे मिंच्चु को के पास अब गान है जिक्सुआ वहां से जल्दी से भागती है पर फिर भी उसे गोली लग जाती है एक जगा पर जाकर वो मर रही है तब ही उसका फ्रेंड उसे मिल जाता है इसका न वो कहता है मैं और मेरी girlfriend उस सालों पहले हम दोनों इसी गेम में थे ये एक दूसरे को मार नहीं सकते तो इनके दोनों के नेक के डिवाइस एक्टिवेट हो चुके थे इन में से किसी ना किसी को तो मारना था जॉन की girlfriend ने उस पर गोली चलाई जॉन ने फिर उसे मार डाला मरते मरते girlfriend की face पर smile थी उसने जॉन को thank you कहा इन दोनों के एक साथ photo है वो नोरिको को दिखाता है नोरिको कहती है कि तुमारी girlfriend तुमसे बहुत प्यार करती थी उसने जान बूच कर ये सब किया जॉन अभी भी figure out नहीं कर पाया कि उसकी girlfriend मरते मरते उसे इतनी smile कैसे देख कर गए ये सब बाती कर रहे थे तब इक किरियामा एक लड़के को मारते मारते वहाँ पहुच गया उस लड़के को उसने मार डाला और नोटिस किया घर में कुछ लोग है उसने घर में बॉम डाला सब लोग पर गोलिया चलाए ये इन सब को मार सकता था तो नानाहरा उसको डिस्ट्रैक करने के लिए वहाँ से भागने लग गया उसने जॉन और नोरिको को दोनों को सेफ कर दिया नानाहरा एक जगा पर स्टक हो गया किरियामा उसे मारने वाला था तब इक किरियामा की गन स्टक हो गए नानाहरा का एक फ्रेंड वहाँ पहुच गया और उसने नानाहरा को बचा लिया किरियामा अभी भी उने मार सकता है तो इन दोनों ने पानी में जम मार दी इसके बाद हम देख सकते कि hackers और उसकी team ने अब bomb बना लिया है यह वो plan मना रहे है कि वो कवाड़ा के पास जाकर उन सब को मार डालेंगे जब सुबा होती है तो नानाहरा एक light house में है उसके पास एक लड़की है जिसने उसे मलम पट्टी की है यह उसकी और एक friend है नानाहरा उसकी friend को नानाहरा ने मार डाला है उसका boyfriend एक्स वाला लड़का था नानाहरा उसे मारना नहीं चाहता था नानाहरा को कुछ खाने के लिए देने वाले थे यह लड़की बदला लेने के लिए उसके खाने में जहर मिला देती है पार से दुसरी फ्रेंड आती है रेडी खाना देखकर वो खाने लग जाती है अब सब फ्रेण्स एक दूसरे पर शक करने लगती है एक खाना जिसने बनाया था उन्हें लगता है कि उसने ये किया होगा एक friend खाना बनाने वाली को मारने ही वाली थी तभी खाना बनाने वाली ने एक gun ली, इन दोनों में fight हो गए और एक दोनों मर गए एक दूसरे पर सब लोग शक करने लग गए और एक दूसरे को उन्होंने मार डाला जिस लड़की ने poison मिलाया था वो नीचे छुप गई थी और वो बच गई उसकी वज़े से उसकी इतनी सारी friends मर के तो उसे बहुत पच्चताव हुआ भाहा जाकर उसने खुदकुशी कर ली नानाहरा थोड़ी देर में उटकर जब भाहार आता है तो अब उसे बहुत बुरा लगता है इसके बाद हम फिर से नोरीको के पास आते है वो जब सोई होई थी तब उसे सपना आता है जिसमें वो नदी के पास कवाड़े के पास है एक्ट्वल में कवाड़ा एक बहुत ही गलत आदमी है नोरीको को पसंद करता था और हमेशा से उसे अनप्रोप्रेटली बाते करता था नोबु को भी नोरीको अच्छी लगती थी और उसे पसंद ने आया उसने बदला लेने के लिए कवाड़ा के पेर पर चाकु मारा था नोरीको को लड़किया चिड़ा थी थी इसका रिजन भी कवाड़ा ही था लड़कियों को पता चल गया था कि कवाड़ा नोरीको को पसंद करता है नानाहरा इंजोर्ट है पर फिर भी नोरीको को ढुड़ने के लिए निकल पढ़ता है वो चक्कर आकर नीचे गिरता है और उसके सपने में उसका फिर नोबू आता है उसे गहता है कि नोरिको का हमेशा खयाल रखना वो फिर से उठकर आगे चलने लगता है नोरिको और जॉन एक साथ है यह दोनों डेंजर जोन में आ चुके है तो जल्दी से वहाँ से भागता है नोरिको पीछे रहे जाती है और जॉन आगे निकलता है जॉन नोरिको को ढूणने पाता मिच्चू को नोरिको के सामने आ जाती है उसे वो मारने वाली थी तभी कवाड़ा वहाँ पोच्चता है हमें पता है कि कवारडा नोरिको को पसंद करता है तो उसे बचाने के लिए वह आया हुआ था मिच्चु को वहाँ से भाग जाती है और थोड़ी तेर में नानाहरा नोरिको को ढून लेता है इसके बाद निकसिन में हमें हिरो की फेसे दिखाया चाता है हिरोकी एक लड़की को ढून रहा था ये लड़की उसे मिल गए पर बहुत दिडरी हुई थी उसने डर कर हिरोकी पर बहुत सारी गोलिया चलाए और उसे मार डाला हिरोकी ने मरते मरते कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता था यह सुनकर लड़की को बहुत बुरा लगता है, यह बहुत रोती है, कहती है कि अगर तुम मुझे पसंद करते थे, तब तुम्हें मुझे बताना चाहिए था, मिट्सु को भी यहाँ पहुच जाती है, और इस लड़की को मार डालती है, मिट्सु को हमारा बहुत ही डेंजर कर रहा था उसे तच करने वाला था पर छोटी मिट्सुको ने उसे धक्का दे दिया स्टेर से नीचे किर कर वो आदमी वही मर गया उसका चायड़ूड बहुत ही हाड रहा है इसके बाद हम देखते हैं मिट्सुको और किरियामा एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं यह दो करना पड़ता है अब इनका नेक्स्ट प्लान है कि जो बाउम उन्हेंने बनाया है वो कवाड़े के पास लिकर जाएंगे और पूरी बिल्डिंग को उड़ा देंगे यह सब लोग जाने वाले थे तब वहां किरियामा पहुँच आता है हैकर किरियामा को ऐसे ही जाने नही दे सकता जिस बॉम को उसने बनाया था इसी बॉम को एक्टिवेट करता है और ब्लास कर देता है इस बॉम की स्मूक को देखकर वहाँ पर नोरी को नानहरा और जॉन पहुचते हैं यहाँ पर वो देखते हैं तो किरियामा अभी भी चल रहा है बॉम की वज़े से वह अंध जॉन नोरी को और नानहरा यह सिर्फ तीनी लोग बचे हुए हैं इस सम्मूंदर के बास आते हैं और सोचते हैं कि अब इन्हें क्या करना चाहिए जॉन गयादा है कि तुम लोग भूले हो मेरे प्लैन के लिए तुम परफेक्ट हैं मैं जब इस आलेंड पर आया तभी मैं ने डिसाइड किया था कि मैं यहाँ से जीतने वाला हूँ जॉन की गोलिया चलाने की आवाज फिर हमें आती है इन सब के गले में डिवाइस है इस डिवाइस से कवाड़ा इन सब की बाते सुन सकता है कवाड़ा का सिस्टम खराब हो चुका है उसे पता नहीं है नोरी को औ उनकी बाते सुन सकता है उसने प्लान बनाया था नोरी को और नानाहारा इस आइलेंड पर ही छुप जाते है कवाड़ा डिकलेर करता है एक गेम अब ऑफिसले खतम हो चुका है थोड़ी दिर में हेरिकॉर्टर तक जॉन पहुच जाता है कवाड़ा जॉन को खाना भीना द दिखाता है इस पेंटिंग में सिर्फ नोरी को इस आइलेंड पर जिंदा है और सब लोग मर चुके हैं यह पेंट किया हुआ है कवाड़ा अपने ट्विस्टेड वे में उससे पैर करता है तो नोरी को बचाना चाहता था नोरी को हमेशा से प्रोटेक्टी कर रहा था जो बिस्किट नोरी को ने नानाहरा को दी थे वो कवाड़ा ने चीन लिये थे उसकी फैमिली भी उससे पैर नहीं करती थी उससे अब जीने के लिए कुछ भी बाकी नहीं रहा है वो इनको गहता है कि मुझे मार डालो नानाहरा उससे नहीं मार सकता कवाड़ा अपनी गन निक और नहीं कहता है कि सब कुछ ठीक है, वो चाहता है कि नोरी को सेफ रहे, सब कुछ ठीक है, यह कहकर वो मर जाता है, आलेंड में एक शिप वो ढून लेते हैं, और जॉन उसे सही डारेक्शन में लेकर जाता है, जॉन बहुत ही इंजोर्ट है, तो नानाहरा को कहता है कि इसी दारेशन में तुम स्टियर करते रहना वो फिर नीचे गीर कर रेस्ट करता है जौन अपनी गर्फेंट को याद करकर मर जाता है अब नानाहरा और नौरी को ये दोनों बच चुके है गवर्मेंट को पता है कि दोनों एक्सकेव हो चुके है वो इन दोनों को ढूडने की कोश जाना है तो इसके लिए हमेशा वो ट्राय करते रहने वाला है यह यह मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारे इस तरह की मूवी लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानलों को सब्सक्राइब क मत भूलिया है हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब ते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे है